हेलो फ्रेंड्स, मैं विकास शाक्या और आज Entity Framework के इस वीडियो में, इस नए सेशन में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कुछ कंडीशनल स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूशन के बारे में। अभी तक तो जो कुछ हमने देखा था वेब फॉर्म पे जो कुछ भी डिस्प्ले हो रहा था that was from entire table, वो सारा डेटा सारी की सारी टेबल से आ रहा था। टेबल में जितना भी डेटा था वो सारा हम डिस्प्ले कर रहे थे। बट अगर हमें सारा डेटा डिस्प्ले ना करना हो, कुछ कंडीशनल बेसिस पे हमें डिस्प्ले करनी हो चीज़ें, तो हम क्या करेंगे? ठीक है, तो आइए देखते हैं। छोटा सा एग्जांपल लेंगे, छोटी सी वीडियो होगी और हम देखते हैं कि कैसे हम इसको कर सकते हैं। ठीक है, तो आइए यहाँ पे एक प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं और मैं स्कीमा फर्स्ट का यूज़ करूँगा। यहाँ पर यहाँ आगे आते हैं और एंटिटी कंडीशनल करके नाम रख देते हैं इसका। उसके बाद हम यहाँ क्रिएट करते हैं एम्प्टी, जैसा कि हम हमेशा करते आए हैं। एक एम्प्टी प्रोजेक्ट क्रिएट कर दिया। ठीक है, अब आगे देखते हैं इसमें क्या-क्या करना होता है। सबसे पहले तो हम इसमें एक ADO.NET की जो एंटिटी है वो ऐड करते हैं, डेटा एंटिटी उसको ऐड करते हैं। उसके लिए हमें डेटा पे जाना होगा, ADO.NET entity data model को लेते हैं यहाँ पर और यहाँ पर हम नाम रखते हैं स्टूडेंट डेटा मॉडल। ठीक है, और स्टूडेंट डेटा मॉडल जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में भी दिखाया था, मेरे पास एक टेबल है स्टूडेंट डेटाज के नाम से। ठीक है, ये माई टेस्ट डीबी इस नाम का database है और इस database के अंदर ये स्टूडेंट डेटाज के नाम से एक टेबल बनी हुई है। इस टेबल में मैंने काफ़ी अच्छा खासा रिकॉर्ड इसमें ऐड कर रखे हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि सारे रिकॉर्ड कौन-कौन से हैं। ये सारे रिकॉर्ड आप देख सकते हो, एक से लेकर के सात तक स्टूडेंट आईडी के साथ ये सारे के सारे रिकॉर्ड हैं। जॉन, मैरी, विकास, पप्पन, बब्बन, आलू, भालू, ये सारे नाम हैं स्टूडेंट्स के। उसके बाद ये कहाँ रहते हैं, gold street, old street, Noida, और फिर ये कौन-कौन से कोर्सेज में एनरोल्ड हैं, इसके बारे में इसमें इंफॉर्मेशन दी गई है। ठीक है, तो इस टेबल में सारी इंफॉर्मेशन हमारे पास है। अब हमें क्या करना है, हम कंडीशनल बेसिस पे कुछ डेटा फेच करेंगे। यहाँ आते हैं, मैं स्कीमा फर्स्ट का यूज़ कर रहा हूँ। स्कीमा फर्स्ट जो मैंने पहला एग्जाम्पल लिया था उसी तरह से स्कीमा का यूज़ करेंगे, database स्कीमा का। और फिर यहाँ पर वही चीज़ करनी होगी, कुछ भी नया नहीं है आपके लिए। सर्वर नेम में डॉट डाल दीजिए सो that ये करंट सर्वर को रिप्रेजेंट करे। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने database आ जाएगा। जो मेरा database है उसका नाम है माई टेस्ट डीबी, जहाँ पर वो स्टूडेंट टेबल मैंने आपको दिखाई थी। अब इसको करते हैं ओके, और अगर कनेक्शन सक्सेसफुली हो जाएगा तो यहाँ पर नाम आएगा एक कनेक्शन स्ट्रिंग का। मैं इसको कुछ मीनिंग, मीनिंगफुल नेम दे देता हूँ, स्टूडेंट डेटा या डीबी कॉन्टेक्स्ट। आगे चलते हैं और Entity Framework 5.0 मैं यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ आते हैं और database टेबल को हम चूज़ कर लेते हैं। सब कुछ वैसा ही है जैसे पहले कर रहे थे अभी तक। इसको चूज़ कर लिया, ठीक है। अब ये जो एंटिटी है वो ऐड हो जाएगी यहाँ पर, database से हमारे सामने आ जाएगी वो एंटिटी स्टूडेंट की। एज यूजुअल आज भी थोड़ा स्लो है, ठीक है। यहाँ पर ये एंटिटी हमारे सामने आ गई। अब हमें एक फॉर्म ऐड करना है, वेब फॉर्म ऐड किया। वेब फॉर्म ऐड करते ही यहाँ पर मैं सबसे पहले ऐड करूँगा ग्रिड व्यू, लेकिन इस बार मैं एंटिटी डेटा सोर्स ऐड नहीं करूँगा। अब मैं ये कोड के थ्रू करूँगा, डायनामिक पेज बनाऊंगा अपना। तो चलते हैं इसके डिज़ाइन पे और थोड़ा इसे सजा संवार देते हैं। इसे यहाँ पर आते हैं, ऑटो फॉर्मेट कर दिया, इसे क्लासिक कर दिया, अप्लाई ओके, सो that थोड़ा अच्छा सा दिखने लगे। उसके बाद हम जाते हैं, इसको थोड़ा सा आगे पीछे कर सकते हैं तो कर दीजिए, नहीं हो रहा तो कोई बात नहीं, मैंने आज जल्दी से निपटाना है इसे, तो मैं इसको ज़्यादा कोशिश नहीं करूँगा सजाने संवारने की। ये हो गया। अब डेटा सोर्स कुछ नहीं है, अब हमें सीधे जाना है कहाँ, इसके फॉर्म पे। जो कोड लिखा हुआ है, इस फॉर्म का जो कोड लिखा हुआ है web form one dot A S P X dot C S, कुछ नहीं किया था मैंने, यहाँ डबल क्लिक किया था। जैसे डबल क्लिक करेंगे ये खुल जाएगा और आपको ये पेज लोड जो मेथड है वहाँ पर ये आपको ले आएगा। और यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पर आपको सीधे सीधे स्टूडेंट डीबी कॉन्टेक्स्ट का एक इंस्टेंस बनाना है, न्यू स्टूडेंट डीबी कॉन्टेक्स्ट, ठीक है। अब स्टूडेंट डीबी कॉन्टेक्स्ट में जो डेटा होगा वो किस टेबल में होगा, उसका नाम है स्टूडेंट डेटास, ठीक है। ये सारा का सारा डेटा मुझे लेकर के आएगा और ये सारा डेटा मुझे लिस्ट में लेना होगा, ठीक है। और ये जो लिस्ट है ये किससे बाइंड करनी होगी, किसका डेटा सोर्स होगी ये, ये मेरा जो ग्रिड व्यू है कंट्रोल, उसका नाम है grid view one dot data source, इसमें मैंने इस डेटा सोर्स को मैंने स्टूडेंट डेटा टेबल से निकाल करके जो लिस्ट लेके आ रहा हूँ उसको इसके साथ जोड़ दिया है कि जो डेटा सोर्स होगा मेरे ग्रिड व्यू के लिए that will be from student data table and the list of students return by the student data table. ठीक है, जो लिस्ट आएगी मेरे पास स्टूडेंट डेटा की, स्टूडेंट की, स्टूडेंट टेबल से, वहाँ से जो कुछ आएगा वो मेरे डेटा व्यू, डेटा जो ग्रिड व्यू है उसका डेटा सोर्स बनेगा। एंड देन मुझे करना क्या होगा, grid view one dot bind, वो डेटा सोर्स होगा और मुझे डेटा इसमें बाइंड करना होगा। ये दो फंक्शन आप जैसे ही कॉल करोगे वैसे ही डेटा आपका डिस्प्ले होने लगेगा। तो पहले अभी तो हम सारा का सारा डिस्प्ले करा के देख लेते हैं डेटा कि कैसा दिखता है। यहाँ पर सारा डेटा आ गया, जॉन परकर से लेकर के भालू तक ये सारे स्टूडेंट्स हैं। तो यहाँ पर सारा डेटा आ गया। मुझे क्या करना है, अब वो डेटा चाहिए जहाँ पे स्टूडेंट का एड्रेस नोएडा हो या फिर जहाँ पे कोर्स साइंस हो या एस्ट्रोनॉमी हो, उन स्टूडेंट्स के नाम देने हैं। तो हम कोर्स की तरफ चलते हैं, हम कोर्स के बेसिस पे फिल्टर लगाएंगे और देखते हैं क्या होता है। इसको बंद कर दिया और यहाँ पर अगर आपको कंडीशन लगानी है कोड के अंदर तो आपको यहाँ पर स्टूडेंट डेटास के आगे आपको यहाँ where condition, where clause call करना पड़ेगा, वेयर फंक्शन। और यहाँ पर आपको क्या करना होगा, आप कोई भी आर्बिट्रेरी नेम ले लीजिए, that will be assign to student data. ठीक है, अब जैसे ही आप ये करते हो वैसे ही इसका मतलब होता है such that, bring the data such that student dot course double equals क्या, डबल कोट्स में आप उसका नाम दे दीजिए कोर्स का, दैट शुड बी साइंस। ठीक है, ये तो हो गया वेयर क्लॉज, लेकिन अब हमें इसकी पूरी लिस्ट चाहिए वेयर क्लॉज से जो कुछ भी फिल्टर होके आएगा। तो टू लिस्ट किया और अब ये सारा डेटा मेरे पास जो आएगा डेटा सोर्स, अब जब डेटा बाइंड करेगा तो वो सारा डेटा लेकर आएगा जहां पे कोर्स साइंस होगा और कोई डेटा ये लेकर के नहीं आएगा। सो ये फिल्टरिंग हमने यहाँ ऐड कर दी है। इसे चलाते हैं और अब हमारे पास वही डेटा आना चाहिए जहां पर कोर्स जो लिया गया है वो साइंस का हो। तो आप देख सकते हो उन सभी स्टूडेंट्स का रिकॉर्ड आया जिनका कोर्स साइंस का है। ठीक है, इसी तरीके से वो सारे स्टूडेंट जो कि नोएडा में रहते हैं जिनका एड्रेस नोएडा है उनको अगर आप लाना चाहते हो तो यहाँ पर आपने कंडीशन लगा दी एड्रेस की, और फिर वही एड्रेस लिस्ट वापस आएगी, स्टूडेंट की लिस्ट वापस आएगी जहां पर एड्रेस नोएडा होगा। ठीक है, अब आप देख सकते हो यहाँ पर जो भी नोएडा के थे वो सारे आ गए। अब वो दो जो दोनों थे ओल्ड स्ट्रीट और गोल्ड स्ट्रीट के, वो दोनों बंदे नहीं आ रहे। ठीक है, तो इस तरीके से आप फिल्टरिंग ऐड कर सकते हो अपने Entity Framework से जो कोड आप जनरेट करते हो उसके थ्रू जो वेब फॉर्म आप पॉपुलेट करते हो वहां पर। ठीक है, इसके अलावा एक और तरीका है, उसको देख लेते हैं। वो तरीका ये है कि आप सीधे-सीधे जो आपका EDMX file है यहाँ पर जाइए और यहाँ पर आप इसे सिलेक्ट कीजिए और सिलेक्ट करने के बाद टेबल मैपिंग पे जाइए। ठीक है, राइट क्लिक किया, टेबल मैपिंग ध्यान से देख लीजिए। यहाँ पर आप कंडीशन ऐड कर सकते हो। यहाँ पे कंडीशन सपोज मैंने ऐड कर दी, कोर्स की ऐड कर दी। कोर्स मैंने ये सोचा कि जो साइंस के हैं वे ही आए। ठीक है, स्पेलिंग सही लिखी, science when course is equal to science, जहां पे कोर्स साइंस होगा वही डेटा मेरे पास लेकर आओ। ठीक है, लेकिन जैसे ही हम ये करेंगे उसके साथ हमें ये ध्यान रखना होगा कि ये एंटिटी कंपाइल नहीं हो पाएगी विद दिस कंडीशन। क्यों? क्योंकि इसकी एंट्री जब वेयर क्लॉज में है तो जो क्वेरी बनेगी उसमें ये एक्सपेक्ट नहीं करता कि आप जो टोटल मैपिंग है, जो टोटल कॉलम्स है, वहां पर भी ये एग्जिस्ट करे। ठीक है, तो अभी मैं आपको एरर दिखा देता हूं कि वो एरर क्या आती है। आप यहाँ पर देखोगे आ गई problem in mapping fragment starting at line 44, condition member this dot course with a condition other than is null is equal to false is mapped. Either remove the condition or student on student data dot course or remove it from the mapping. तो हम क्या करते हैं, हम इसको यहाँ से हटा देते हैं। ठीक है, यहाँ से हटा करके भी बात नहीं बनेगी, सिंस मैंने इस एंटिटी को लोड कर लिया है और लोड करने के बाद क्या हुआ है कि मैंने इस एंटिटी को web form one dot A S P X dot C S वहां पर भी इसको यूज किया, इस एंटिटी को, कोर्स को यूज किया हुआ था। अभी वहां देखना पड़ेगा कोर्स यूज किया है या नहीं। अब वहां पे जाकर के हमें कुछ नहीं करना, हमें ये सारा वेयर क्लॉज हटा देना है। जब हमने वहां लगा दिया तो यहाँ पे वेयर क्लॉज का मतलब ही नहीं है। ठीक है, तो इस तरीके से आपने इसको बिल्ड कर दिया, सब कुछ हटा दिया। अब आपने एंटिटी के थ्रू कर दिया, एंटिटी कंडीशनल आपने कर दी है यहाँ पे, तो अब आपको ज़रूरत नहीं है कुछ करने की। इसको वैलिडेट भी कर लो, आप वैलिडेट भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई एरर नहीं आई। और यहाँ पर अगर आप टेबल मैपिंग में आते हो तो आपको यहाँ पे आप एक बार चेक कर सकते हो, आपके कोर्स की मैपिंग है साइंस की, और जो कोर्स है वो यहाँ से मैंने एंटिटी मैपिंग से हटा दिया है, ठीक है। और कहीं और पर भी अगर फिल्टर लगाया हो तो वो भी हटा दो, क्योंकि यहाँ पर अगर आपने लगा दिया तो ये ऑटो क्वेरी जनरेट हो रही है और वो एक्सपेक्ट नहीं करेगी कि आप यहाँ पर जो कॉलम वेयर में डाल रहे हो वही कॉलम यहाँ पर भी उसे मिले। तो इसे चलाते हैं और यहाँ पर मुझे web form dot A S P X one देना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि डिफ़ॉल्ट फोल्डर में मैंने कुछ रखा नहीं है। तो अब आप देख सकते हो जो भी नोएडा वाले हैं, ठीक है, विकास, बब्बन, बबलू, ये तीनों भालू, ये तीनों नोएडा के थे, तो इन तीनों का रिकॉर्ड यहाँ पर आ गया। तो इस तरीके से आप कंडीशनल मैपिंग कर सकते हो, ठीक है। ये बेसिक थे, ये बेसिक्स मैंने आपको बताए हैं किस तरीके से आप कंडीशनल मैपिंग कर सकते हो। आ, आप इसको प्रैक्टिस करके देख सकते हो कि अगर आपका पेज लोड होता है तो क्या आप किसी ड्रॉप डाउन में कोई ऐसा फिल्टर दे सकते हो अपने एप्लीकेशन पे, पेज पर, कि वहां पर आप ड्रॉप डाउन में सिलेक्ट करो कि किसी का कोर्स अगर ये हो या किसी का एड्रेस अगर ये हो तो ही उसे मैप किया जाए, तो ही उसका डेटा लाया जाए, और फिर उसके बाद आप उसका वेरिएबल का यूज करके यहाँ पर उस डेटा को डिस्प्ले करो। ये आप करके देख सकते हो, क्योंकि यही रियल टाइम जो प्रोजेक्ट्स होते हैं उसमें करना पड़ता है, ठीक है। तो करना कुछ नहीं होगा, यहाँ पर जो वैल्यू आप दे रहे थे उसको किसी तरीके से एक कंट्रोल के थ्रू आपको सिलेक्ट करके यहाँ पर पास करनी होगी, जो वेयर क्लॉज में हम पास कर रहे थे, और आपका काम हो जाएगा, ठीक है। सो, अगर मुझे टाइम मिलता है आगे और अगर मैं इससे रिलेटेड वीडियोस और बनाता हूँ, जो बनाता रहूँगा, बट हाँ बेसिक्स मैंने क्लियर कर दिए हैं, तो अब वीडियो थोड़े इसके धीरे आएंगे, मतलब अब मैं इसके इंग्लिश वर्जन्स को पहले बनाऊंगा और उसके बाद जैसे जैसे मैं कुछ और देखता जाऊंगा वैसे वैसे मैं और वीडियोस यहाँ पर अपलोड करता जाऊंगा। तो अभी के लिए इतना ही है। आगे आने वाले वीडियोस में अगर मुझे कुछ और मिलता है, कुछ ट्रबल शूटिंग से रिलेटेड टॉपिक मिलते हैं तो वो भी मैं ऐड करूंगा, बट आज के लिए इतना ही, और आप इसको प्रैक्टिस करके देख लीजिएगा। सो गाइज, uh, मेरे चैनल को आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और बताइए मुझे कि और कुछ अगर आपको चाहिए तो मैं इसमें क्या ऐड कर सकता हूँ, ठीक है। सो आज के लिए बस इतना ही। Have a nice day and bye bye.